देखो किसी भी काम को सीखने का जो प्रोसेस है वो बच्पन से ही शुरू हो जाता है जिसे आप सीखना कहते हो, लर्निंग कहते हो वो बच्पन से ही शुरू हो जाती जैसे ही एक मनुष्य जनम लेता है तब ही उसके सीखने की घटना जो होती है वो जनम से ही शुरू हो जाती जैसे जैसे वो बड़ा होता है पहले वो बैठना सीखता है फिर धीरे धीरे वो चलना सीखता है फिर वो बोलना सीखता है चाहे वो कोई भी इंसान हो और उसे कौन सिखाता है बाहरी लोग सिखाते हैं बाहरी बातावरन सिखाता है देखो आगर आप स्कूल में पढ़ते हो कॉलेज में पढ़ते हो तो या फिर आप कोई काम सीख रहे हो किसी बिजनस को सीख रहे हो सीखने का मनुविज्ञान क्या होता है बहुत से लोगों को नई चीजें सीखने से या तो डर लगता है या फिर वो बोर होना शुरू हो जाते उनकी उस काम में दिल्चसपी ही नहीं जागती है जिस कारण से उनको हर चीज सीखने में मुश्किल लगती छोटा सावी काम हो वो करने से वो डरते हैं सीखने से डरते हैं इस बात को हमेशा याद रखो अगर तुम स्कूल में पढ़ रहे हो कॉलेज में पढ़ रहे हो किसी काम को सीख रहे हो किसी बिजनस को सीख रहे हो बैपार को सीख रहे हो किसी चीज़ को बेचना सीख रहे हो या कुछ भी नया बनाना सीख रहे हो किसी चीज़ को ठीक करना सीख रहे हो हर मनुश्य हर वक्त सीख ही रहा होता है जब भी आप free बैठे होते हो तब भी आप कुछ ना कुछ सीख रहे होते हो या तो आपके दिमाग में कोई चीज चल रही होती है कोई बात चल रही होती है भावनाएं चल रही होती है इमोशन चल रहे होती है दूसरों से बिताई हुई यादें चल रही होती है या फिर आप कुछ कर रहे होते हो वो हर वक्त इनसान कुछ ना कुछ सीख रहा है, अच्छा या फिर बुरा, सही या फिर गलत, अगर कोई इनसान सीखता है, तभी वो अपनी जिन्दगी में आगे बढ़ता है, तभी वो दूसरे इनसान जैसे काम कर सकता है, ज़ातर लोग जो किसी काम को सीखते हैं, वो उसी काम को अच्छी तरह सीख पाते हैं जिस काम में उनकी दिल्चस्पी होती है, जिसमें उनका इंट्रेस्ट होता है, उस काम को वो बड़ी जल्दी सीख जाते हैं, फिर चाहे वो दूसरों की नजर में कितना भी मुश्किल क्यों न हो, लेकिन कई काम ऐसे होते हैं, जो मजबू का सामना करना पड़ता है कई दो स्टूडेंट 250 वंग से बात करती है मैसिज के थूरू बात करती आ हैं कौल पइंट्ममेंट लेते हैं कौल के उपर बात करती एक सवाल जो बड़ा common है पूछा जाता है स्टूडेंट्स की तरफ से वो यही होता है कि सर हम सीख जब भी किसी काम को सीखते हैं किसी चीज को सीखते हैं तो हम बोर होना क्यों शुरू हो जाते आपने भी कई बर महसूस किया होगा जब आप किसी किताब को पढ़ रहे होते हो कुछ नया सीखने की कोशिश कर रहे होते हो फिर चाहे आप स्कूल में पढ़ रहे हो, कॉलेज में पढ़ रहे हो या कोई नया आप किसी नई कला को सीखना चाहते हो तो आपको कोफ्त होने लगती मैंने कई स्टूडेंट्स देखे हैं वो अपनी बुक उठाते हैं, पढ़ना शुरू करते हैं दो-तीन मिनिट वो पढ़ते हैं, उसके बाद या तो वो उनके हाथ में मुबाइल होता है उसे देखना शुरू कर देते हैं या फिर वो टीवी ओन कर देते हैं या फिर वो किसी सपनों में खो जाते हैं किसी ऐसी उल्टी सीधी बातों के इबारे में सोचे ने रखते हैं जो मन को बड़ा स्कून देती देखो, इंसानी दिमाग की एक आदत होती है ये किसी भी चीज़ को तभी सीखता है जब ये अपने मूड में होता है ठीक है? अगर किसी भी दिमाग का अगर किसी काम को सीखने के लिए उसका मूड नहीं है बैसे तो कई तरीके होते हैं दिमाग के चीज़ों को सीखने के लेकिन जो बेसिक तरीका है दिमाग किसी भी काम की तरफ तभी ध्यान देता है अगर उसमें उसका इंटरस्ट है तो अगर उसमें उसकी दिलचस्बी है तो दूसरा है दिमाग कब किसी चीज़ के बारे में सीखता है जब उससे उसको उस चीज़ से जुड़ा हुआ कोई reward मिलता है कोई इनाम मिलता है कोई ऐसी चीज़ मिलती है जो उसको फायदा दे रही हो जो उसकी जिंदगी को और आसान बनाए जो उसके survival को और आसान बनाए जो उसे और अच्छे सपने देखना सीखा पाए उन्हीं चीज़ों को इनसान सीखने की कोशिश करता है दिमाग को भी बेवकुफ बनाना पड़ता है अगर किसी इनसान के दिमाग से काम लेना है तो उसके साथ आपको चलाकी खेलनी पड़ती है तब ही तुम अपने दिमाग से दूसरों के दिमाग से काम ले सकते हो इनसानी दिमाग के अंदर बहुत से आते होती हैं बिना लालच के ये कुछ भी नहीं सीखता है या फिर अगर कोई चीज इंट्रस्टिंग ना हो आपकी दिलचस्थी से ना जुड़ी हुई हो तो आप जितनी मर्जी कोशिश कर लो कोई आपको जितने मर्जी लेक्चर दे जितनी मर्जी अच्छी-च्छी कहानिया सुनाए अच्छी-च्छी बातें बताए पढ़ने तक रहता है और जानते हो क्यों दिमाग के उपर मोटिवेशन का असर बड़े थोड़े टाइम तक क्यों रहता है वो मैं तुम्हें आगे बताऊंगा जब भी तुम कुछ सीख रहे होते हो हमेशा याद रखना सीखते वक्त दिमाग के अंदर अपने आप वो वाले हिस्से ए सीख रहे हो वो अभी तुम्हारे दिमाग में सिर्फ बन परसेंट है एक परसेंट जा रही है और बाकी 90 परसेंट 99 परसेंट वो information है जो दिमाग में पहले से चल रही है सोचो कौन सी information जीतेगी वही ना जो 99 परसेंट है ये बात तुमें ऐसे समझ में नहीं आएगी मान ल लोग नौकरी करते हैं, जौब करते हैं, वो अपना-पना काम कर रहे हैं, उन्होंने एक दूस्ठे के साथ balance बनाया हुआ है, सब एक दूस्ठे को जानते हैं अच्छी तरह और अपने बैपार को अपने काम को बड़े अच्छे तरीके से कर रहे हैं, अपने competitors से उन्होंने समझाता कर लिया है कोई उनका ज़्यादा बड़ा competitor नहीं है सब एक दूसरे के साथ मिलजुल कर काम कर रहे है अब मालो उसी company में उसी group में एक नया बंदा आ गया है उसी group में एक नया इनसान आ गया है नया बंदा आ गया है जो अब उन्हीं के साथ काम करने वाला है तो बाकी 99% में से 80% लोग कौन से होते हैं जो उसके पक्ष में नहीं होते जो उसको अपने सामने बरदाश्ट नहीं कर पा रहे होते जो सोच रहे होते हैं कि ये जो नया आ गया है इसे कैसे परिशान किया जाए इसे कैसे यहां से बाहर निकाला जाए एक पहले competition की कमी थी क्या जो ये एक और आ गया है हम इसे कैसे जहेलेंगे पहले से दोस्ती करनी पड़ेगी पहले से यान पहचान बढ़ानी पड़ेगी पहले इससे कोई रिष्टा निकालना पड़ेगा फिर कहीं जाकर ये हमारी जान पहचान का बनेगा और इसमें बहुत टाइम लगेगा तो दिमाग क्या करता है शौटकट मारता है वो उसको इगनोर करना शुरू कर देता है दिमाग कई तरह की भावनाएं कई तरह के इमोशन्स रिलीज करना शुरू कर देता है फिर चाहे वो एक पूरी भीड का दिमाग हो चाहे एक दिमाग हो समझ रहे हो मैं क्या कहना चाहाता हूँ तो उस एक बंदे का सभी मिलकर विरोध करेंगे सबकॉंशिसली चेहरे पर तुम्हें नहीं दिखाएंगे मालो वो एक आदमी एक इनसान तुम ही हो जो किसी नहीं कमपनी में गया है वहाँ पर पहले से ही भीड लगी हुई है तो वो तुम्हें तुम्हारे चेहरे के सामने ही तुम्हें company से बाहर निकाल दे वैसे ही इनसानी दिमाग के साथ होता है जब आप किताब के सामने बैठते हो, computer के सामने बैठते हो, camera के सामने बैठते हो, अपनी कोई painting मिनाने के लिए बैठते हो किसी machine के सामने बैठते हो कुछ भी, जो भी तुम नया कर रहे हो तुम्हारे दिमाग में जो पहले 99% thoughts चल रहे हैं विचार चल रहे हैं वो आने वाले इस नए विचार का विरोध करती है तुम्हारा दिमाग तुम्हारे शरीर को message देता है कि एक नई चीज आ गई है अब इसके साथ हमें adjust करना पड़ेगा और दिमाग जो message शरीर को भीजता है वैसा ही शरीर हो जाता है अगर दिमाग में से निकलने वाले किसी नही चीज़ को निकलने वाला thought पहला ये negative है कि इस काम को सीखने में कोई मज़ा नहीं है ये काम बड़ा मुश्किल है मैं तो नहीं सीख पाऊंगा या फिर मैं कैसे इस काम को कर लूँगा तब ही वो अपने अंदर से ऐसे ऐसे hormone release करता है कि तुमारी body language तुमारे शरीर का एक एक हिस्सा तुमारे शरीर की पूरी की पूरी जो परिकिरिया होती है वो वैसे ही चलना शुरू कर देती है और तुम्हें लगता है तुमारा दिमाग तुम्हें मैसेज देता है कि इस काम को सीखने का इस काम को करने का कोई फाइदा नहीं होगा जो लोग स्कूलों में अच्छी पढ़ाई नहीं कर पाते हैं कॉलेजिस में अच्छी पढ़ाई नहीं कर पाते हैं वो बड़े होकर धर्म गुरू बन जाते हैं बिद्रोही बन जाते हैं वो कहते हैं कि पढ़ाई जैसी कोई बुरी चीज नहीं होती है तुम्हें नहीं पढ़ना चाहिए अगर किसी को जो इनसान जो काम खुद नहीं कर पाया है तुम देखना बड़ा होकर वो उसी काम में बुराईया करनी शुरू कर देता है या फिर जब वो सीख रहा होता है तब ही वो बुराई करना शुरू कर देता है आपको लग रहा है कि वो इनसान ऐसा कर रहा है तब ही क्या करता है, उसका विरोध करना शुरू कर देता है, दिखो धर्मों में बहुत सारी हमें अच्छी बातें सिखाई आती हैं, जिनमें से सबसे अच्छी बात जानते हो क्या सिखाई आती है, काम, करोध, लोब, मोह, एहंकार, इन सबी भावनाओं के उपर ध्यान रख इनको कंट्रोल में रखो, इनको वश में रखो, लेकिन क्या सच में कोई इन भावनाओं को कंट्रोल में रख सकता है, वश में रख सकता है, नहीं न, क्यूंकि भावनाओं लगातार पैदा हो रही हैं, शरीर में से, दिमाग में से, हैं तो भावनाओं, बेसिक भावनाओ पाँच भावनाएं जितनी की खोज धर्म ने की है उससे आगे वो नहीं खोज पाया तो वहीं पर उसकी खोज रुख गई है लेकिन भावनाएं सिर्फ पाँच थोड़ी होती है इच्छाएं तो बहुत सारी होती है लेकिन जैसे ही तुम्हें बाहर से कोई इच्छा डालने के लिए कहा जाता है किसी और की तरफ से कि ये सीखो, ये अच्छी चीज है, इसे अपनाओ, इसे सीख कर अपने दिमाग में डालो, इसे अपने यादाश्ट का हिस्सा बनाओ, बित्समृति का हिस्सा बनाओ, ये तुम्हारे सबकॉंशिस के कारण उस चीज को फॉलो करेगा, या किसी लालच के कारण फॉलो करेगा, या उसे उसे कोई खुशी मिल रही होगी, तब वो फॉलो करेगा, या फिर अगर वो दुखवादी इंसान है, उसे उस चीज से दुख मिलेगा तो वो उसे follow करेगा बिना कारण के बिना मतलब के अगर दिमाग को किसी विचार से कुछ नहीं मिल रहा है चाहे वो कोई भी emotion हो दर्द, खुशी, गुसा, उदासी, बेचैनी, थकावट चिर्चिरापन, जुन जुनाहट कुछ भी, अगर उसे कुछ नहीं मिल रहा है, negative, positive तो वो उस विचार को कभी नहीं अपनाएगा तुमने कभी बगौर किया है, जब तुम किसी चीज़ को सीखने की कोशिश कर रहे होते हो और जब तुम उसे नहीं सीख पाते तो उसे तुम ignore करना शुरू कर देते हो, उसमें सिर्फ बुराईया निकालनी शुरू कर देते हो, लेकिन शायद तुमने नहीं notice किया, वो जो चीज है, जो तुम सीखने वाले थे, वो जो काम है, वो अब तुमारे दिमाग में, negative form में, जमा हो गया है दिमाग के negative हिस्से में चला गया है काम वो अब भी कर रहा है तुम सीख तो गए, लेकिन सीखे क्या, कि इस काम को नहीं करना है, ये मुश्किल है अब तुम देखो उसकी negativity के बारे में उसमें से जितनी negative बाते मैं तुम से पूछूँगा, या सिखाने में कौन सी बुराई है, कौन से खत्रे है, कौन सी ऐसी चीज है जो तुमें आगे जाकर फाइदा नहीं देगी, इस काम का आगे कोई future में तुमें कोई फाइदा होगा या नहीं, तुम एक एक point लिख दोगे, उस विचार को तुम सीख चुके हो, लेकिन उसी वक्त positive चीजें खोजना शुरू कर देगा, positive मौके देखना शुरू कर देगा, वो ये देखना शुरू कर देगा, कि वो इस काम को कितने वक्त में सीख सकता है, कैसे सीख सकता है, कितनी उसे practice चाहिए, कब practice करनी है, कहां बैठ कर practice करनी है, कमरा कैसा होना चाहिए, महौल कैसा होना चाहिए, आसपास के लोग कैसे होने चाहिए, तुम अकेले बैठ कर उस काम को सीखोगे या तुम्हें एक भीड चाहिए, तुम्हें दोस्तों का एक ग्रुप चाहिए, या फिर पिर तुम अकेले ही उस काम को कर लोगे ठीक है दिमाग में जो mood चल रहा है जिस mood में वो विचार तुमें दिया गया है उसमें अगर तुम positive हो तो तुम वैसे सोचना शुरू कर दोगे negative हो तो वैसे सोचना शुरू कर दोगे जब एक इंसान पैदा होता है जो छोटे बच्चे होते हैं उनके दिमाग में शब्द नहीं होते फिर भी वो हर नई चीज के बारे में सोच रहे होते हैं द्रख्तों को देखकर उनके बारे में सोच रहे होते हैं बारिश को देखकर उसके बार में सोच रहे होते हैं, हवाएं चल रही होते हैं, तो उसके बार में सोच रहे होते हैं, कोई उनका नाम लेकर उनको पुकारता है, तो उसके बार में सोच रहे होते हैं, जो चेहरे उन्होंने पहले से नहीं देखे होते हैं, उन चेहरों को पर हाव भाव दिखाई दे जाएंगे लेकिन उसके पास अभी एक चीज नहीं है वो अपने emotions को व्यक्त नहीं कर सकता उसके पास शब्द नहीं है उसके पास शब्द नहीं होते इसलिए वो कुछ भी बोल नहीं सकता वो सिर्फ महसूस करता है या तो रोता है या हसता है या हैरान होता है या परिशान होता है emotions पहले हैं ये पूरी जिंदगी रहते हैं इंसान की निमाँ में शब्द बाद में आते हैं जैसे जैसे आपकी भावनाओं को शब्द दे दिये जाते हैं आप भावनाओं को explain करना सीख जाते हो समझना सीख जाते हो वैसे वैसे आपकी जिंदगी आसान से मुश्किल होती चली आती देखो अगर तुम philosopher बनने की कोशिश करोगे किसी भी काम को सीखते वक्त तो हो सकता है तुम जातर उन चीजों में चीज को सीखने के लिए मना कर रहा है लेकिन तब तुम सीखोगे सिर्फ negative बाते हैं तुम positive कुछ भी नहीं सीख पाओगे positive तुम कब सीख पाते हो जब तुमें motivation मिल रही हो या फिर motivation की ज़रूरत तुमें पढ़ती ही तब है जब तुम पूरी तरह से negative हो जाते हूँ अच्छा motivation कैसे गाम करती है किसी के भी दिमाग में अगर कोई इनसान motivation लेना चाहाता है motivation लेक्चर सुनता है motivation एक चीज मैं तुम्हें और बताता हूँ motivation सिर्फ lectures में नहीं होती लेकिन एक बार मैं तुम्हें lectures की बात हम करते हैं कि lecture से किसी इंसान को motivation कैसे आती शब्दों से motivation कैसे आती है और फिर वो motivation धीरे-धीरे असर करना बंद क्यों कर देती है आपके दिमाग के उपर असर करना क्यों बंद कर देती है आपको motivation का नशाग यूं हो जाता है motivation सिर्फ शब्दों की नहीं होती तो ध्यान से सुनो शब्दों की मोटिवेशन दिमाग में कैसे गाम करती है देखो कोई भी मोटिवेशनल स्पीकर क्या करता है जब वो किसी के सामने अपने शब्दों को रखता है बोलता है किसी को मोटिवेट करना चाहता है तो वो कई कहानिया तुम्हें सुनाता है या तो वो तुम्हें कोई अच्छी प्रेरना से भरी हुई कहानी सुनाएगा जो तुम्हें मोटिवेट करती है प्रेरित करती है कुछ करने के लिए या फिर तो वो तुम्हें कोई विचार देता है तब तक आपका दिमाग मोटिवेट रहता है लेकिन बाद में वो फिर से अपने पुराने मूड में चला जाता है और मोटिवेट होना बंद हो जाता है शब्दों की जो मोटिवेशन होती है कहानियों की मोटिवेशन होती है वो जाला टाइम तक असर नहीं कर पाती है क्योंकि शब्द दिमाग के उपर जाला टाइम तक असर नहीं कर पाते दिमाग के उपर शब्द भी वही असर करेंगे जैसा इनसान खुद है जैसा उसका मोड है अगर कोई इंसान नेगेटिव है तो उसके उपर नेगेटिव शब्द जल्दी असर करते हैं नेगेटिव बातें जल्दी असर करते हैं नकरात्मक बातें जल्दी असर करते हैं और अगर कोई इंसान पोजिटिव है तो उसके उपर पोजिटिव बिचार जल्दी असर करती है अगर कोई खुश रहने वाला है तो उसके उपर खुश रहने वाले विचार जल्दी असर करती है एक दुखी इंसान के लिए खुश करने वाली बातें मेडिसन जैसी होती है दवाई जैसी होती है जैसे ही वो ठीक हो जाता है फिर से वो अपनी पुरानी आतों में चला जाता है और एक खुश रहने वाले इंसान के लिए जो नेगटिव बाते होती हैं उदासी से भरी हुई बाते होती हैं वो उसके दिमागे में एक अलग तरीखी से काम करती है हो सकता है वो तुमसे भी ज़्यादा इमोशनल हो जाए उनको सुनता सुनता लेकिन फिर से वो अपने पुराने मूड में आ जाएगा वैसे ही खुश रहना शुरू हो जाएगा वैसे ही हसना खेलना शुरू कर देगा अगर तुम किसी चीज को सीख रहे हो किसी काम को सीख रहे हो तो मोटिवेशन बाहर से लेने की कोशिश मत करो और ना ही ये सोचो कि तुम्हारे अंदर से मोटिवेशन पैदा होगी इंसान के सबकोशिस को समझो तुम्हारे दिमाग में जो विचार ज़्यादा है वही विचार काम कर रहे होते है और जब तुम अपने दिमाग को कई नया विचार देना चाहते हो, देखो नय विचार की क्या निशानी होती है, नई चीज सीखने की क्या निशानी होती है, जिस चीज का विरोध तुम्हारा दिमाग करना शुरू कर देता है, जिसे सीखने के लिए वो मना कर रहा होता है, सम और इसका solution ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बड़ा आसान solution मैं तुम्हें दे रहा हूँ, जिस भी काम को तुम सीख रहे हो, अगर तुम चाहते हो के उसमें तुम्हें motivation मिले, तुमारा उस काम को सीखने का दिल करे, उसे repeat करना शुरू कर दो, थोड़े थोड़े टाइम देता है, दिमाग के अंदर कई तरह के neurons, नए neurons generate होना शुरू हो जाते हैं, बनने शुरू हो जाते हैं, नए neurons जिस कारण से वो जो नया विचार होता है, नई चीज होती है, उसको दिमाग सीखना शुरू कर देता है, और उसे अपनी यादों का हिस्सा बनाना शुरू कर द जैसे तुम कई लड़के लड़कियों को देखते हो वो आपस में गल्फरेंड बॉइफरेंड होते हैं तुमने देखा होगा जो लड़के ज़्यादा खुबसूरत नहीं होते उनको भी लड़कियां बहुत पसंद कर रही होती जिस लड़की का बॉइफरेंड ज़्यादा तुम्हें नहीं लग रहा होता वो उसे बहुत अच्छा लगता है और या फिर जिस किसी लड़के की गल्फरेंड तुम्हें ज़्यादा खुबसूरत नहीं लग रही होती वो उसे खुद को बड़ी खुबसूरत लग रही होती है और धीरे धीरे जैसे जैसे तुम उनको जानना शुरू कर देते हो, उनके आसपास बैठना शुरू कर देते हो, तुम उनकी बातों को सुनना शुरू कर देते हो, उनके behavior को देखना शुरू कर देते हो, तुम्हें भी वो अच्छे लगने लगते हैं, उनकी जोड़ी अच्छी लगने लगती है, तुम्हें लगता ह जब तुम किसी भी इंसान के साथ दोस्ती करना चाहते हो या फिर opposite sex के साथ दोस्ती करना चाहते हो जैसे लड़की लड़की साथ दोस्ती करना चाहते है या फिर लड़का लड़की से दोस्ती करना चाहता है तो सबसे पहले जो चीज होती है वो विरोध ही होता है वो एक का अपने रात में जो वो सपने देखते हैं उनका हिस्सा नहीं बनाना चाहते उनके दिमामें जो पहले से चल रहा है उसको उसी से सवर हो जाता है उसे लगता है यही प्रयाप्त है उसी को एहंकार कहते हैं तुम्हें लगता है कि तुमने जो सीख लिया है वही काफी है इसस ज्यादा सीखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि तुम्हें पता ही है सब कुछ, अंकार कोई वो बाते नहीं होती, जो तुम्हें किताबों में पढ़ाई जाती है, कि ये अंकार होता है, या फिर धर्म जो तुम्हें बताता है, कि ये अंकार है, नहीं, अंकार का मतलब क्या ह जब तुम्हें लगता है कि तुमने जितना सीखा है उतना ही काफी है उससे ज़्यादा तुम्हें सीखने की जरूत नहीं है क्योंकि तुम्हें पता ही है उससे ज़्यादा तुम्हें पढ़ने की जरूत नहीं है कुछ नया करने की जरूत नहीं है उसे अंकार कहते हैं तो द शीखने को समझना कैसे है? यहाँ पर हम उसकी बात कर रहे हैं। क्योंकि कई बार बच्चे पूछते रहते हैं कि किसी भी काम को सीखने की कोशिश करते हैं मूर नहीं बनता, दिमाग काम करना बनद कर देता है दिमाग में विचारी पैदा नहीं होते या फिर ऐसे दिल करता है कि उस काम को छोड़ कर कहीं धूर भाग जाएं किसी भी इंसान का दिमाग दूसरे इंसान के दिमाग के विचारों को अपने अंदर जगा नहीं देना चाहता है अगर वो उसे जगा देना चाहता है तो उसमें पहले उसका या तो मतलब चुपा होता है या फिर उससे कुछ मिल रहा होता है कोई भाब मिल रहा होता है कोई आहसास मिल रहा होता है कोई emotion मिल रहा होता है खुशी या उदासी मिल रही होती है धीरे धीरे दिमाग जैसे उस विचार की तरफ ध्यान देता रहता है उसे देखता जाता है, सुनता जाता है हर रोज थोड़ी थोड़ी प्रैक्टिस करता चला जाता है फिर उसे उस काम में मज़ा आना शुरू हो जाता है ठीक है, मालो तुम ड्राइविंग सीख रहे हो तुमें गाड़ी चलाना नहीं आता, मोटर सैकल चलाना नहीं आता एक बार तुम डरोगे, लेकिन जैसे ही तुम उसे सीखना शुरू करोगे धीरे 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 तुमें उस काम में मज़ा आना शुरू हो जाएगा और फिर एक वक्त ऐसा आएगा तुम उस काम से बोर होने लगोगे इंसान किसी भी काम से दो वक्त में बोर होता है एक जब उसे वो बिल्कुल वो काम नहीं आता होता जब उसे सीखने की कोशिश कर रहा होता है और एक तब जब वो उसका expert बन चुका होता है